ballar daal ki kadhi. चलिए recipe पकाते हैं। तीन प्याज, ये साइज़ में तीन प्याज लिया है मैंने। तीन प्याज, कोथिमीर, डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का मसाला, मिर्ची काटा, हल्दी काटा बाद में डालेंगे। तो देखिए ये खोपरा इतना सा, इसमें भी कम, थोड़ा कम। ये रही है टमाटो, चार टमाटो लिया है मैंने। ये अमली, इसको हम भीगने डालेंगे। मेरी यूट्यूब फैमिली, इसको सब हम पीसेंगे अब, इसको पीसेंगे। तो चलिए देखिए मैंने पीस लिया है, अब इसको बघारेंगे। रेडी है आप? तो चलिए ये देखिए इसमें डेढ़ चम्मच तेल डालेंगे। मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। पसंद आए तो कमेंट कीजिए, ना पसंद आए तो भी कमेंट कीजिए। मेरी चैनल का नाम है Rashida बानो त्रिबल एस। अब देखिए मसाला हमने डाल दिया है। अच्छे से इसको अच्छे से तलेंगे, मतलब अच्छा से उसका तेल है ना जो वो छूट के मसाले से छूट कर आ जाए। देखिए हलाइए मसाले के अंदर तेल को उस मसाले में अच्छे से मिलाइए। अब हम इसमें जो हमारे मसाले बचे हुए हैं ना वो डालेंगे। पहले से इसको अच्छे से मिला लेंगे हम। ये देखिए अच्छे से, देखिए तेल कितना अच्छा छूट रहा है, वो पक रहा है ना पट पट चट चट करके। देखिए इस तरह से पक रहा है। अब इसमें हम डालेंगे मिर्ची कटा। आप जितना तेज़ तीखा खाते हैं उतना। मैं डेढ़ चम्मच डाल रही हूँ, आप एक चम्मच डाल लीजिए। ये रहा, इसको भी अच्छे से मिलाइए, अच्छे से मसाले में वो पूरा घुल जाए। देखिए कलर देखिए कितना अच्छा है। इसलिए मैंने पीसने में नहीं डाला था, मैं ऐसे ही डालती हूँ। मैं पीसने में मिर्ची कटा नहीं डालती हूँ, कोफ्ते को डालती हूँ बस। ये रहे हल्दी कटा छोटी स्पून में एक, इसको भी अच्छे से मिलाइए। आ देखिए अच्छे से मिलाइए इसको भी, चटपट आवाज़ आता है इसमें। ये देखिए उड़ रहा है, देखिए पक रहा है ना मसाला। अब मसाले की कच्ची बास चलेगी है। मैंने पाँच लाजे इसको अच्छे से पकाया। देखिए ये बैगन है, इसको ऐसे ऐसे काटिए क्योंकि बैगन में कीड़ा रहता है। अर्चना ने बिग बॉस में कहा ना कि भिंडी में कीड़ा रहता है, उसी तरह बैगन में भी कीड़ा रहता है। तो मैंने तीन चीज़ आलू, बैगन, बल्लर दाल धो के काट के रखा था, तो उसमें अच्छे से मिला लूँगी। अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। अब नमक डालेंगे, आपको जितना स्वाद को चाहिए उतना नमक।
अच्छे से मिलाइए। एक पाँच लाजे इसको पकाएँगे हम। अब पाँच लाजे मैंने पका लिया था तो हमने जो खोपरा पीस के रखा था ना, खोपरा टमाटो, उसको मैंने मिला दिया। अब इसमें अमली का खट्टा, अमली जो भीगने डाली थी ना मैंने, उसको ऐसा उंगली में पकड़ के छानिए, नहीं तो देखिए किरक है ना, सले में पड़ जाएगी। इसको भी अच्छे से मिलाएँगे और नमक नमक हम इसमें ज़रूर डालेंगे क्योंकि अब पानी डाल दिया है तो वो फीका आ जाएगा। थोड़ा सा नमक, आपको जितना चाहिए आप उतना डाल लीजिए, आपका स्वाद कैसा है वैसा। मुझे थोड़ा नमक चाहिए, इसलिए मैं अभी थोड़ा सा नमक इसमें ऐड करूँगी। ये देखिए इतना सा, क्योंकि पानी डाला है ना मैंने, इसलिए। अब इसमें से अच्छे से मिलाएँगे। इसे पानी, दो गिलास पानी मिलाइए सलने को। दो गिलास पानी मिलाया, लास्ट में मैंने एक चम्मच पानी डाला। अब इसको मैं सीटी को, दो सीटी को डाल के बंद करूँगी तो दो दो सीटी को मेरा सलना पक जाएगा। सलना पके के बाद ढक्कन खोल के, ढक्कन को सीटी नहीं लगाना, वैसा पाँच लाजे इसको पकाइए। तब का तब भी मत निकालिए मत। पाँच लाजे देखिए मैंने पाँच लाजे छोड़ के इसको निकाला है। ये देखिए गल चुके हैं हमारे बल्लेर दाल, बैगन, आलू। बहुत टेस्ट रहता है, खट्टा खट्टा बहुत अच्छा रहता है ये कढ़ी। खाकर आप टेस्ट करके मुझे बोलिए, देखिए हमारी recipe रेडी हो चुकी है। आपको पसंद आए recipe तो कमेंट कीजिए, मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़।